स्वागत है आप सभी का हमारे और आप सभी के अपने YouTube channel diploma classes में। तो कैसे हैं आप लोग? तो उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। तो फाइनली आज का वीडियो वैसे लोग के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है जो भी लोग 2022 में bihar paramedical का प्रवेश परीक्षा दिए थे और रिजल्ट यानी रैंक कार्ड आ जाने के बाद paramedical कॉलेज में एडमिशन के लिए अपना काउंसलिंग करा चुके थे। लेकिन क्या था, रैंक अधिक होने की वजह से इनको फर्स्ट राउंड में कोई भी paramedical कॉलेज अलॉट नहीं हुआ था। तो ये लोग उसी दिन से इस इंतज़ार में है कि bihar paramedical का second round seat allotment result आखिर कब आएगा। और जो बीसीईसी बोर्ड है ये करीबन डेढ़ मंथ से ये बोलता है कि इस दिन आएगा, इस दिन आएगा, इस दिन आएगा, लेकिन अभी तक जो आप लोग का seat allotment रिजल्ट है ये जारी नहीं हुआ है। लेकिन जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो मैं आप सभी को बता देते हैं कि जो आप लोग का seat allotment रिजल्ट है ये कल जारी होने वाला है। तो बहुत सारे स्टूडेंट के द्वारा ये कमेंट किया गया है कि सर बता दीजिए कि जो हम लोग का रिजल्ट है यानी bihar paramedical का seat allotment result कल कितने बजे तक आ जाएगा। इसके साथ साथ ये भी बताने वाले हैं कि सेकेंड राउंड seat allotment में आखिर कितने रैंक तक जो paramedical कॉलेज है वो मिलेगा। यानी इस वीडियो के अंदर आपको दो चीज़ का मालूम चलेगा, एक जो आप लोग का second round seat allotment result है आखिर कल कितने बजे आएगा। इसके साथ साथ आप लोग ये भी जानेंगे कि जो सेकेंड राउंड का कट ऑफ लिस्ट है आखिर कितने रैंक तक paramedical कॉलेज मिलेगा सेकेंड राउंड में। तो अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो आपके जितने भी डाउट्स है, आप लोग जितने भी कमेंट्स किए थे सभी का सटीक रूप से आंसर मिल जाएगा। अगर आप लोग bihar paramedical 2022 के स्टूडेंट हैं और बहुत दिनों से इस उम्मीद में हैं कि bihar paramedical का second round seat allotment result कब आएगा और इसका कट ऑफ किया जाएगा, तो इसको जानने के लिए सबसे पहले आप सभी को अपने मोबाइल में ये जो क्रोम ब्राउजर है इसको ओपन कर लेना होगा। उसके बाद इसके सर्च बारे में आपको सर्च करना होगा, जैसे कि हम करते हैं B C E C E। तो आप लोग देख सकते हैं फाइनली यहाँ पे सर्च कर दिया गया है। अब आपको एक बार यहाँ पर क्लिक कर देना होगा और जैसे आप लोग क्लिक कीजिएगा तो आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर कुछ इस प्रकार से दिखेगा B C E C E board dot Bihar dot gov dot in, उसके नीचे लिखेगा बी सी ई सी ई। तब आपको एक बार यहाँ पर क्लिक कर देना होगा, कुछ इस प्रकार से दिखेगा। देखिए बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद, उसके नीचे लिखेगा Bihar combined entrance competitive examination board. तो मैं इसमें आप सभी को बताने वाले हैं कि जो आप लोग का second round seat allotment result है आखिर कल कितने बजे आएगा और कितने रैंक तक सेकेंड राउंड में seat allotment result जारी होगा। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके पास जाते रहे।
तो चलिए सबसे पहले आप सभी को बता दें कि जो आप लोग का seat allotment result है कल कितने बजे तक जारी हो जाएगा। तो इसके लिए हमको सबसे पहले जो आप लोग का seat allotment result का नोटिस है उसके ऊपर जाना होगा। तो देखिए आप लोग देख सकते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे यहाँ पे लिखा गया है बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद, और इस नोटिस को छः ग्यारह दो हज़ार बाईस को जारी किया गया था। अब चलिए आप सभी को बता दें कि यहाँ पे क्या-क्या बताया गया है। जो आप लोग का पहले रिजल्ट था ये चार ग्यारह दो हज़ार बाईस को जारी होने वाला था, लेकिन अब जो रिजल्ट है दस ग्यारह दो हज़ार बाईस यानी कल के दिन पब्लिश होने वाला है। इसके नीचे बताया गया है कि जो आप लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है ये नौ से लेकर के चौदह तक पहले होने वाला था, लेकिन अब ये तेरह से लेकर के अठारह तक होगा। तो ये तो क्लियर हो गया कि आप लोग का रिजल्ट दस तारीख को यानी कल पब्लिश होने वाला है। और आप सभी को बता दें कि कितने रैंक तक जो है सेकेंड राउंड में seat allotment result जारी होगा, तो उसका पीडीएफ हम आपने टेलीग्राम पे अपलोड कर दिए हैं। अगर आप लोग उसको लेना चाहते हैं तो जाइए टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए और अपने रैंक कार्ड को और जो वहाँ पे पीडीएफ है उसके रैंक को मिला लीजिए और देख लीजिए कि आपको कौन से paramedical कॉलेज में कौन सा कोर्स मिलने वाला है। अब वैसे स्टूडेंट जिनका सेकेंड में भी कोई भी paramedical कॉलेज अलॉट नहीं होगा तो उनको मॉपअप काउंसलिंग कराना होगा। अगर आप लोग यह जानना चाहते हैं कि मॉपअप काउंसलिंग क्या है, कैसे होता है, इसको करने का क्या प्रोसेस है, तो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो हम इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो को बना देंगे जिसके माध्यम से आप लोग जानेंगे कि जो आप लोग का seat allotment result है अगर सेकंड राउंड में नहीं आता है तो मॉपअप काउंसलिंग में आप लोग कैसे भाग ले सकते हैं। अब चलिए आप सभी को बता दें कि रिजल्ट आ जाने के बाद आप लोग कैसे चेक करेंगे। तो जैसे ही आप लोग अपना पहला रिजल्ट को चेक किए थे, जैसे कि आप सभी को हम बता देते हैं, देखिए ये जो आप लोग का फर्स्ट रिजल्ट था यहाँ पर लिखा गया था download first round provisional seat allotment result D C E C P M और पी एम एम। तो ठीक ये दोनों यहाँ से हट जाएगा और यहाँ पे फर्स्ट के जगह पे सेकंड लिख दिया जाएगा। तो आपको वहाँ पर क्लिक करके अपना यूजर आईडी और पासवर्ड को डाल करके उसके बाद ओटीपी को डाल करके आप लोग चेक कर पाएंगे कि आपको कौन से paramedical कॉलेज में कौन सा कोर्स मिला है। अब चलिए फाइनली आप सभी को बता दें कि जो आप लोग का रिजल्ट है कल कितने बजे तक आ जाएगा। तो देखिए bihar paramedical 2022 का जो है second seat allotment result कल शाम को बी सी ई सी के ऑफिशियल वेबसाइट पे छः बजे के बाद पब्लिश हो जाएगा। कि-, कितने बजे? कल छः बजे के बाद जो आप लोग का रिजल्ट है यहीं पे पब्लिश हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कीजिएगा कि अपना यूजर आईडी और पासवर्ड को डाल करके चेक कर लीजिएगा कि आखिर आपको कौन से paramedical कॉलेज में कौन सा कोर्स मिला है।